घर में अमीरी लाने के लिए रोजाना करें तीस काम, घर में आती है खुशहाली। हर कोई चाहता है कि उसे जीवन में वो सब मिले जिसकी वो इच्छा रखता है। इसके लिए लोग बहुत मेहनत भी करते हैं, लेकिन मेहनत के अलावा हर इच्छा या अभिलाषा से एक सकारात्मक ऊर्जा जुड़ी हुई होती है। जैसे घर की छोटी छोटी चीजें भी इनसे जुड़ी हुई हैं। vastushastra के अनुसार कुछ ऐसे उपाय हैं जिन्हें अपनाकर आप अपने जीवन में सकारात्मक ऊर्जा ला सकते हैं। इस सकारात्मक ऊर्जा से न सिर्फ आप धन संपन्न होंगे बल्कि आपके जीवन में खुशहाली भी आएगी। आइए जानते हैं। भोजन की थाली को हमेशा पाट, चटाई, चौक या टेबल पर सम्मान के साथ रखें। खाने की थाली को कभी भी एक हाथ से ना पकड़ें, ऐसा करने से खाना प्रेत योनि में चला जाता है। भोजन करने के बाद थाली में ही हाथ ना धोएं। कभी भी ब्रह्म मुहूर्त या संध्या काल को झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। झाड़ू को ऐसी जगह रखें जहां किसी अतिथि की नजर ना पहुंचे। झाड़ू को पलंग के नीचे ना रखें। घर की स्त्री का सम्मान करें। दक्षिण दिशा में पैर करके ना सोएं। शर्ट और पैंट की जेब फटी हो तो उसे ठीक करवाएं। बटुए या रुपए को पैंट की पीछे वाली जेब में ना रखें। किसी भी प्रकार का नशा ना करें। झूठ बोलते रहने से बरकत जाती रहती है। दांतों को अच्छे से साफ और चमकदार बनाए रखें। बार बार थूकने, छींकने या खांसने की आदत को बदलें। घर में हर कहीं गंदगी फैलाने का कार्य ना करें। नाखून और बाल बढ़ाकर ना रखें। प्रतिदिन शरीर के सभी छिद्रों को तीन वक्त जल से धोएं, सुबह, शाम और रात्रि। किसी देवी देवता की एक से ज्यादा मूर्ति या तस्वीर ना रखें। पूजा घर के अलावा देवी या देवता की मूर्ति या चित्र घर के अन्य किसी हिस्से में न लगाएं। किसी भी देवता की दो तस्वीरें ऐसे न लगाएं कि उनका मुंह आमने सामने हो। देवी देवताओं की तस्वीर कभी नैऋत्य कोण में न लगाएं, वरना कोर्ट कचहरी के मामलों में फंसने की पूरी आशंका रहती है। देवी देवताओं की तस्वीर कभी नैऋत्य कोण में न लगाएं, वरना कोर्ट कचहरी के मामलों में फंसने की पूरी आशंका रहती है। तिजोरी में हल्दी की कुछ गांठ एक पीले वस्त्र में बांध कर रखें। साथ में कुछ कौड़ियां और चांदी, तांबे आदि के सिक्के भी रखें। कुछ चावल पीले करके तिजोरी में रखें। तिजोरी में इत्र की शीशी, चंदन की बट्टी या अगरबत्ती का पैकेट भी रख सकते हैं, जिससे उसमें सुगंध बनी रहेगी। में देवी देवताओं पर चढ़ाए गए फूल या हार के सूख जाने पर भी उन्हें घर में रखना अलाभकारी होता है। प्रतिदिन सुबह और शाम को कपूर जलाएं। घर में या वॉशरूम में कहीं भी मकड़ी का जाला ना बनने दें। शाम के समय सोना, पढ़ना और भोजन करना निषिद्ध है। सोने से पूर्व पैरों को ठंडे पानी से धोना चाहिए, किंतु गीले पैर नहीं सोना चाहिए। इससे धन का नाश होता है। अगर पर्याप्त पैसा कमाने के बाद भी धन संचय नहीं हो रहा हो तो काले कुत्ते को प्रत्येक शनिवार को सरसों के तेल से चुपड़ी रोटी खिलाएं। भोजन करते वक्त अजीब सी आवाजें न निकालें। रात में चावल, दही और सत्तू का सेवन करने से लक्ष्मी का निरादर होता है। अतः समृद्धि चाहने वालों को तथा जिन व्यक्तियों को आर्थिक कष्ट रहते हों उन्हें इसका उन्हें इनका सेवन रात के भोजन में नहीं करना चाहिए। भोजन सदैव पूर्व या उत्तर की ओर मुख करके करना चाहिए। संभव हो तो रसोई घर में ही बैठकर भोजन करें। इससे राहु शांत होता है। जूते पहने हुए कभी भोजन नहीं करना चाहिए। सुबह कुल्ला किए बिना पानी या चाय न, झूठे हाथों से या पैरों से कभी गौ, ब्राह्मण तथा अग्नि का स्पर्श न करें। भोजन करने से पूर्व देवताओं का आह्वान ज़रूर करें। भोजन करते वक्त वार्तालाप या क्रोध न करें। परिवार के सदस्यों के साथ बैठकर भोजन करें। नल से पानी का टपकना आर्थिक क्षति का संकेत है। टपकते नल को जल्द से जल्द ठीक करवाएँ। घर में किसी भी बर्तन से पानी रिस रहा हो तो उसे भी ठीक करवाएँ। छत पर रखी पानी की टंकी से पानी बहता हो तो उसे भी ठीक करवाएँ। हर गुरुवार को तुलसी के पौधे को दूध चढ़ाएँ, इससे आर्थिक स्थिति में तेज़ी से सुधार होता है। छप्पर पर बाँस न रखें और किसी भी प्रकार की अनुपयोगी वस्तुएँ भी न रखें। बुधवार के दिन सफ़ेद कपड़े या झंडा लेकर उसे पीपल के पेड़ पर लगा दे। शुक्रवार के दिन महालक्ष्मी के मंदिर में जाकर नौ बत्तियों का घी का दीपक जलाएँ। आपको कभी भी पलंग के नीचे कभी भी जूते चप्पल नहीं रखना चाहिए, इससे माता लक्ष्मी की कृपा आप पर नहीं बरसती और आपको आर्थिक तंगी हो सकती। जूते चप्पल हमेशा दरवाजे से दूर ही रखे हों। हो सके तो जूते चप्पल को हमेशा शू रैक में ही रखें। कई लोगों की आदत होती है कि गर्मियों के जाने के बाद पुराने मटके को छत के ऊपर उल्टा करके रख देते हैं। वास्तु के अनुसार ऐसा करने से भाग्य आपसे रूठ जाता है। छत के ऊपर उल्टा मटका कभी भी नहीं रखना चाहिए। कई लोगों की आदत होती है कि वे दरवाजे के पीछे खूंटी लगवाकर इस पर कपड़े लटका देते हैं। आपको यह काम करने से बचना चाहिए क्योंकि इससे माता लक्ष्मी की कृपा आप पर नहीं रहती और आप हमेशा पैसों की कमी से जूझते रहते हैं। घर के किसी स्थान पर वास्तु दोष हो तो वहाँ कपूर की एक डली बगैर जलाए रख दें। घर में काले, कत्थई, मटमैले, जामुनी और बैंगनी रंग का इस्तेमाल न करें, चाहे चादर पर्दे हों या दीवारों का रंग। घर में सीढ़ियों को पूर्व से पश्चिम घर में सीढ़ियों को पूर्व से पश्चिम या उत्तर से दक्षिण की ओर ही बनवाएँ। कभी भी उत्तर पूर्व में सीढ़ियाँ न बनवाएँ। घर में फर्श, दीवार या छत पर दरार न पड़ने दें। अगर ऐसा हो तो उन्हें तुरंत भरवा दें। घर में दरारों का होना अशुभ माना जाता है।